नमस्कार दोस्तों, आज मैं दो तरह की रेसिपी लेके आई हूँ। एक मीठा वाला हलवा की रेसिपी लेके आई हूँ और एक सब्जी की रेसिपी लेके आई हूँ। और इन दोनों रेसिपी को मैंने एक ही चीज़ से बनाया है, जिसको कि हम हमेशा फेंक देते हैं, कभी भी उसका इस्तेमाल नहीं करते। जी हाँ, ये तरबूज है। तरबूज हम लोग हमेशा खाते हैं, लेकिन उनकी छिलकों को हमेशा ही फेंक देते हैं। लेकिन उनकी छिलकों में बहुत सारे विटामिन होता है, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इन छिलकों से मैंने आज ये बहुत ही टेस्टी हलवा बनाया है, जो कि बहुत ही यम्मी लगता है। इन छिलकों में बहुत सारे ज़्यादा विटामिन जैसे कि carbohydrate, vitamin C, vitamin A, potassium होता है। और सबसे बड़ी बात, इसकी जो वाइट पार्ट होती है उसमें citrulline नाम का एक एमिनो एसिड रहता है, जो हमारी बॉडी को फ्री रेडिकल से बचाव करने में मदद करता है। तो ये जो हमारी ग्रीन वाला पार्ट है, इसको हटा देंगे हम। ये थोड़ा कड़क रहता है, इसको चाकू से छील के हटा लेंगे और सॉफ्ट वाले पार्ट के टुकड़े टुकड़े काट के रख लेंगे। और फ्री रेडिकल्स एक ऐसी मॉलिक्यूल्स है जो हमारी बॉडी की अच्छे सेल को डैमेज करता है, तो ये हमारी उस चीज़ से बचत करता है। तो इसको हमने मिक्सी में पीस लिया है। मिक्सी में पीसने के बाद इस तरह से ये चटनी की जैसे बन जाता है। तो इसको अब हम हलवा बनाएंगे। हलवा बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई लिया है, उसमें एक चम्मच घी गरम करने के बाद मैंने काली मिर्ची और लौंग डाला है और साथ में एक चम्मच सूजी डाला है। सूजी डाल के हम इसको थोड़ी सी लाल होने तक सूजी को भून लेंगे। सूजी हमने इसीलिए मिलाया है क्योंकि हमें हलवा की जो टेक्सचर है वो दानेदार चाहिए, क्योंकि हमने इसको किसनी में किसा नहीं, चटनी की तरह पीस लिया है, तो इसको दानेदार बनाने के लिए हमें सूजी की मदद लेना पड़ रहा है, नहीं तो सूजी ना भी डालो तो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम सूजी भूनने के बाद इसमें हम मिला रहे हैं हमारी जो पीसी हुई तरबूज। जिनको घी पसंद नहीं है वो अनसल्टेड बटर से भी ये हलवा को बना सकते हैं। अभी हम इसको तब तक भुनेंगे जब तक इसकी पानी पूरी तरह से सूख ना जाए। देखिए, ये पानी सूखने के बाद इस तरह से आएगा। ये इसका दानेदार टेक्सचर भी आ चुका है, लुक भी इसका अच्छा आ चुका है। अब हम इसमें मिल्क मिलाएंगे। इतना पानी सूखने के बाद मिल्क मिला के फिर से इसको पकाएंगे। मिल्क जो है हम थोड़ा गाढ़ी लेंगे, क्योंकि गाढ़ी मिल्क हलवा को बहुत अच्छा टेस्ट देता है, इसीलिए गाढ़ी मिल्क ही हम इसमें इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मैं एक बड़ा कटोरी मिल्क इसमें ले रही हूँ, जिसको कि मैंने पहले से ही उबाल उबाल के गाढ़ी कर लिया है। लगभग आधा लीटर मिल्क को उबाल उबाल के पाव भर जब रह जाता है उसी को मैंने इसको मिलाया। इसमें मैंने इलायची पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्ची का पाउडर फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ, जो कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है। उसके बाद ये जब मिल्क थोड़ा सा उबल उबल के गाढ़ी होने लगेगी, तब इसमें मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा काजू, किशमिश और थोड़ा सा बादाम यही मिला रही हूँ। आपको जो चाहे इसमें ड्राई फ्रूट मिला सकते हैं, पिस्ता वगैरह भी मिला सकते हैं और जो जो मर्ज़ी आप इसमें मिला के इसको रिच बना सकते हो, बट मैंने इतना ही मिलाया है। अब थोड़ा सा ये सूख जाने के बाद मिल्क मैं इसमें गुड़ ऐड कर रही हूँ, क्योंकि इसमें गुड़ ऐड कर रही हूँ तो मिल्क फट जाता है, इसीलिए मिल्क थोड़ा सूख जाने के बाद ही गुड़ ऐड करना। चीनी मिलाने वालों के लिए तो कभी भी मिला सकते हैं, लेकिन गुड़ लास्ट में ही मिलाते हैं। ये हलवा अब हमारा तैयार है, इसको सर्व कर लेते हैं। ये बहुत ही हेल्दी रहता है। नॉर्मली तरबूज की छिलका किसी को खाने के लिए दो तो वो कहीं भी नहीं खाएगा, लेकिन इस तरह से हलवा बना के दो तो बहुत मज़े से बहुत खुश होके खाएगा और बहुत हेल्दी चीज़ भी खाएगा। तो आप लोग इसको ज़रूर एक बार ट्राई करिए। तो चलिए हम सब्जी की तरफ जाते हैं। सब्जी भी हमें उसी छिलके से ही बनाया है। एक तरबूज को मैंने काटा था, उसकी आधे हिस्सों को मैंने हलवा बनाया है और दूसरे आधों का मैं सब्जी बना रही हूँ। और ये सब्जी रोटी के साथ, गरम-गरम पराठे के साथ बहुत अच्छा लगता है। उसके लिए इस फिर इसको काटा है ऐसे टुकड़ों में और इसकी जो लाल पार्ट है थोड़ा सा वो अलग कर दिया है, क्योंकि नहीं तो सब्जी मीठा लगने लगेगा। तो इस तरह से रख, काट के रखा है। उसके बाद मैंने सरसों का तेल एक बड़ा चम्मच लिया है और इसमें मैं छोटी चम्मच हींग डाल दिया है। सरसों के तेल में बनाना बहुत अच्छा लगता है। इसमें मैंने सरसों, जीरा, आप जो चाहे जैसे सौंफ वगैरह भी या वो कलौंजी वगैरह भी चटका सकते हैं, लेकिन बस जीरा और मैंने सरसों ही चटकाया। उसमें एक लाल मिर्ची डाला है। अब एक कटा हुआ प्याज को मैं इसमें ऐड करूँगी। प्याज ऐड करने के बाद इसको थोड़ी देर गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे प्याज को। प्याज अच्छी तरह से भुन जाएगा तो इसमें हम थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे ताकि जल्दी से प्याज भुन जाए। प्याज को जब तक भुनना है, प्याज थोड़ा सा भुनने में ही सब्जी अच्छा लगता है, कच्चापन नहीं रहता है। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, नमक ऐड कर देते हैं ताकि जल्दी से भुन जाए। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें या तो आप चाहे तो पीस के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल सकते हो एक चम्मच, नहीं तो आप थोड़ा सा किसनी में किस के भी डाल सकते हो। मैंने किसनी में किस के ही डाल रही हूँ। थोड़ी सी अदरक और चार से पाँच कली लहसुन को दरदरा कूट लिया है, उसको भी डाल दिया है। अब इन दोनों को थोड़ा सा भून लेते हैं ताकि इसका रॉ स्मेल चला जाए। उसके बाद मैंने एक आलू को उसका छिलका निकाल के छोटे टुकड़ों में, कच्चा ही है, इसको उबाला नहीं है, उसको डाल रही हूँ। थोड़ा सा इसको लाल होने तक भूनेंगे आलू के साथ। आलू के साथ भूनने के बाद अब हम इसमें हल्दी और लाल मिर्ची का पाउडर ऐड कर देंगे। इसमें अभी कोई मैंने जीरा धनिया का पाउडर वगैरह नहीं ऐड कर रही हूँ। इसमें बस लास्ट में एक सब्जी मसाला थोड़ा सा डाल देंगे और कुछ मसाला नहीं डालेंगे। इसमें अब हम क्या करेंगे, एक टमाटर काट के मिला देते हैं। और जब थोड़ा सा टमाटर गलने लगे, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा जब मिला के, तब हम इसमें तरबूज की छिलका डालेंगे। और तरबूज की छिलका मिलाने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और सिम में थोड़ी देर के लिए ढक के पकाएँगे। चार मिनट के करीब, चार से पाँच मिनट के करीब इसको ढक ढक के पकाएँगे हम, क्योंकि ये थोड़ा सा ड्राई में थोड़ा सा भुन जाएगा तेल के साथ और आलू वगैरह के साथ, और उसके बाद पानी ऐड करेंगे तो ये जल्दी से पक जाएगा। इसको इस तरह से ढक के सिम में थोड़ी देर के लिए पका लेंगे, चार से पाँच मिनट ऐसे पका लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी इसलिए ऐड करेंगे क्योंकि आलू भी हमने कच्चा डाला है और तरबूज की छिलका जो होता है थोड़ा कड़क भी होता है तो उसको पकने में टाइम लगेगा, इसीलिए थोड़ा सा पानी मिला के हम इसको ढक के सात से आठ मिनट और पकाएँगे। इसके बाद ये आराम से गल चुका होगा। देखिए ये पक चुका है, सात आठ मिनट हो चुका है। टोटल इससे दस बारह मिनट लगता है। अब हम इसमें क्या करेंगे, धनिया पत्ता ऐड करेंगे और धनिया पत्ता ऐड करने के बाद इसको अच्छी से मिला लें और मिलाने के बाद हम इसमें फिर से क्या करेंगे, एक सब्जी मसाला थोड़ा सा मिलाएँगे। चाहे हो तो आप गरम मसाला भी मिला सकते हो। और इनको मिलाने के बाद सब्जी मसाला मिलाने के बाद दो मिनट और ढक के पका लेंगे ताकि मसाला इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फिर ये रेडी हो जाएगा। इसको दो मिनट और ढक देते हैं और ये बहुत ही गर्मा गर्म रोटी के साथ और पराठे के साथ बहुत अच्छा लगता है। ये सब्जी हमारा रेडी हो चुका है। अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। आप लोग इस तरह से ज़रूर बना के देखिए। और ये जो विटामिन है वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा बेनिफिट देता है। तरबूज जो होता है प्योरली अल्कलाइन होता है, जो हमारी बॉडी में बहुत अच्छे से जाके हमारी एसिडिक लेवल को कम करता है। तो इस तरह की आप रेसिपी और हलवा बना के देखिए और खा के देखिए, बहुत ही अच्छा लगेगा। और हाँ, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you.